Welcome to Study Rapid. Study Rapid में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे यूपीएसआई 2021 का जो एग्जाम आने वाला है, उस एग्जाम में कौन सी बुक आपके लिए बेस्ट होगी, जिस किताब को पढ़ करके आप फर्स्ट अटेम्प्ट में ही यूपीएसआई का एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए उसके बुक्स और उसके सिलेबस। अगर दो चीज़ें आपके पास प्रिपेयर हैं, यानी आपके पास सॉलिड है, आपका सिलेबस भी क्लियर है और आपके पास बुक्स भी अच्छी हैं, तो आप कोई भी एग्ज़ाम आसानी से क्रैक कर सकते हैं। इस वीडियो में हम यही देखेंगे। और जो बुक्स इसमें इंक्लूडेड हैं वो सारी बुक्स जो हैं वो रिकमेंडेड हैं, एक्सपर्ट ने उसको रिकमेंड किया है और साथ ही साथ मैंने रिसर्च भी किया है इसको ऑनलाइन। और जो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने रिकमेंडेशन दिया है कि इन किताबों को पढ़ने से आप आसानी से क्रैक कर सकते हैं, उन सभी किताबों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्या-क्या इंपॉर्टेंट बुक्स हैं। सबसे पहले हम समझते हैं, थोड़ी सी डिटेल देखते हैं इन शॉर्ट में कि सिलेबस क्या है जो आपको पढ़ना है। आपने नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया होगा, नहीं किया है तो आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कीजिए। उसमें आप एक एक सेक्शन को यानी एक एक सब्जेक्ट को डिटेल में देखिए कि कौन से सब्जेक्ट में क्या क्या टॉपिक आएंगे, क्वेश्चन क्या क्या आपको प्रिपरेशन करनी है, तभी आप आसानी से एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, यानी पास आउट कर सकते हैं। सबसे पहले अगर पॉइंट को आप देखते हैं तो वो है जनरल हिंदी, यानी सामान्य हिंदी है। दूसरे नंबर पर आता है मूल विधि संविधान और सामान्य ज्ञान है। तीसरे नंबर पे जो मैथमेटिक्स या संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा होती है। फोर्थ नंबर पे आता है मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धिलब्धि परीक्षा एंड तार्किक परीक्षा। ये फोर सेक्शन होते हैं इस एग्जाम में, यूपीएसआई के एग्जाम में ये सेक्शन दिया गया है। अगर आप इंग्लिश में देखते हैं, जनरल इंग्लिश, जनरल हिंदी है एंड लॉ कॉन्स्टिट्यूशन है, जनरल नॉलेज है, मैथमेटिक्स है, रीजनिंग है। फोर सेक्शन है और फोर सेक्शन के जो टोटल मार्क्स हैं वो 400 मार्क्स हैं, ये आप सबको पता है। अब हम बात देखते हैं पहले सामान्य हिंदी के जो सिलेबस हैं उसको हम देखेंगे। सिलेबस इन शॉर्ट में क्या क्या है, हिंदी में आपको क्या क्या पढ़ना है ये आप सबको पता होगा, आपने पढ़ा भी होगा, लेकिन शॉर्ट में मैं आपको फिर से बता देता हूँ। हिंदी और अन्य भारतीय जो भाषाएं हैं, हिंदी व्याकरण रहेगा इसमें, वर्णमाला है, तत्सम तद्भव है, पर्यायवाची विलोम, ये चीज़ें जो भी हैं स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ये सारे आपके सिलेबस हैं। इसी सिलेबस को डेडिकेटेड थ्री बुक्स ऐसी हैं जो कवर करती हैं सारे सिलेबस को, बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न में है। वो फर्स्ट बुक आप देख लीजिए जो कि रिकमेंडेड है और कई सारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है, रेप्यूटेड वेबसाइट्स हैं, उन लोगों ने भी रिकमेंड किया है। और इसको जो फोरम होता है, फोरम आप जानते हो जहाँ पे क्वेश्चन एंड आंसरिंग का सेक्शन होता है, जहाँ पे जो एक्सपर्ट होते हैं वो रिप्लाई करते हैं। जैसे कॉलेज देखो डॉट कॉम, इस तरह बहुत सारी वेबसाइट हैं जहाँ पे फोरम होता है, वहाँ पे क्वेश्चन क्वेरी या क्वेरा डॉट कॉम इस तरह से हैं जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे स्टूडेंट क्वेश्चन पूछते हैं कौन सी किताब बेस्ट होगी हमारे एग्जाम के लिए 2021 का जो यूपीएसआई का एग्जाम होगा, तो वहाँ से सारे क्वेश्चन और ये बुक्स रिकमेंड की गई हैं। अगर आप फर्स्ट देखते हैं पेपर, यानी कि जनरल हिंदी की हम बात करते हैं, तो जनरल हिंदी में सबसे जो बेस्ट बुक्स हैं वो थ्री बुक्स हैं। आप सामान्य हिंदी ये पढ़ सकते हैं, आदित्य कंपनी का जो दिया गया है इसमें, आदित्य पब्लिकेशन इलाहाबाद की कंपनी है।
दूसरे नंबर पर रिकमेंडेशन दिया गया है, आप लूसेंट का पढ़ सकते हैं जो कि सामान्य हिंदी का है। एंड थर्ड नंबर पर आता है जनरल हिंदी का जो सेक्शन होता है वो अरिहंत पब्लिकेशन का। ये तीनों किताबें बेस्ट हैं, आप थ्री में से एक कोई भी आप ले सकते हैं किताब, लेकिन यदि आप टू बुक्स रखते हैं किसी भी पार्टिकुलर एक सब्जेक्ट के लिए तो आपके लिए बहुत ही बेस्ट होता है। देखिए, कभी भी कोई भी कॉम्पिटिशन का एग्जाम प्रिपरेशन करते हैं, किसी भी पार्टिकुलर एक सब्जेक्ट के लिए केवल एक किताब से क्रैक नहीं किया जा सकता एग्जाम, क्योंकि जो एक क्वेश्चंस आते हैं वो कई सारी किताबों से मिक्सअप होके आते हैं। एटलीस्ट एक सब्जेक्ट की आपके पास दो किताबें होनी चाहिए। जैसे आपको ये क्वेश्चन, ये आपको आदित्य पब्लिकेशन का है, ये सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव हैं। और दूसरे नंबर जो आपका है लूसेंट का, ये सामान्य हिंदी का, ये डिस्क्रिप्टिव के साथ में ऑब्जेक्टिव भी दिया गया है। और ये आपका थर्ड नंबर पर जो दिया गया है, ये पीसीएस लेवल की किताब है, यूपी पीसीएस के लिए है, एनईटी के लिए, टीजीटी, पीजीटी, पीआरटी, यूपीएसआई, सभी जितने भी एग्जाम्स होते हैं, या बैंक जो जो रीजनल बैंक है, जैसे आरआरबी बैंक है, आप जानते हैं, ग्रामीण बैंक, इसके जो एग्जाम होते हैं, तो इस तरह से क्वेश्चन जो हिंदी के पूछे जाते हैं तो ये आपके इसमें कवर होते हैं। लेकिन यूपीएसआई के लिए भी ये भी बेस्ट है। तो अब तीन में से आप दो रिकमेंड कर सकते हैं, एक फर्स्ट नंबर की और दूसरी सेकंड नंबर की। इन दो किताबों में, इन तीनों किताबों में आप दो किताब आप लीजिएगा जनरल हिंदी के लिए, जो कि बेस्ट रहेगा आपके लिए। दूसरा टॉपिक हम देखते हैं मूल विधि, संविधान और सामान्य ज्ञान। ये थ्री टॉपिक्स इसमें हो जाते हैं, एक मूल विधि, संविधान एंड हो जाता है जनरल नॉलेज का। ये सेक्शन पूरा दिया है, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, आप पूरी स्क्रीन को आप रीड आउट कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में लिंक, लिंक दिया गया है, वहाँ से भी आप चाहें डाउनलोड, डाउनलोड कर लीजिएगा इसका नोटिफिकेशन, वहाँ से भी आपको सिलेबस मिल जाएगा। इसमें किताब कौन सी बेस्ट होगी जो कि रिकमेंड की गई है, जो कि ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं और जो जागरण जोश जैसी वेबसाइट्स ने रिकमेंड किया है, एक्सपर्ट्स ने रिकमेंड किया, और फोरम को मैंने आपको जो बताया, जो कि रिसर्च करके मैंने वीडियो बना रहा हूँ। मूल विधि में सबसे ज़्यादा रिकमेंडेड है बुक, वो है अरिहंत पब्लिकेशन की, दूसरे नंबर पर आती है यूथ पब्लिकेशन की, और तीसरे नंबर पर अगर आप देखते हैं तो अग्रवाल एग्जाम कार्ड को भी आप प्रेफर कर सकते हैं। बट टू बुक्स ये जो है स्टार्टिंग की, ये बुक आपके लिए बहुत ही बेस्ट होंगी। इसमें किताब में मैंने स्पेशली इन किताब को देखा भी है, मूल विधि एवं संविधान की, ये किताब बहुत डिस्क्रिप्टिव में दिया है। पहले सेक्शन वाइज दिया इन्होंने, जो सिलेबस है आप सिलेबस देख लिए हैं, इस सिलेबस के पहले डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, डिस्क्रिप्टिव है, उसके बाद उसी सेक्शन का ऑब्जेक्टिव फॉर्म में भी दिया गया है एज ए प्रैक्टिस, और इसमें कई सारे अनसॉल्व पेपर भी हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे इसमें, 2017 में जो सिलेक्शन के क्वेश्चन आए थे वो भी आपको इसमें मिल जाएंगे। इस तरह सारे सेक्शन इसमें कवर हैं, कंप्लीट सिलेबस है। आप ये दोनों बुक्स आप परचेज कर सकते हैं ऑनलाइन। अभी इस समय कोविड नाइन्टीन की प्रॉब्लम चल रही है, तो आप बुक को प्रेफर कीजिए ऑनलाइन परचेज करना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से आप परचेज कर लीजिए। कुछ लोग ये सोचते हैं कि हम किताब ले लेंगे ऑनलाइन तो प्रॉब्लम्स होगी शिपिंग चार्ज को लेकर के, लेकिन ये करियर की बात है। यदि आप इंटरेस्टेड हैं to be selected in UPSI, तो आप 10, 20, 50 आप सोचेंगे तो शायद क्रैक करना बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि जब बुक्स आपके पास वेपन्स नहीं होगा, फाइट कैसे होगी। इंपॉर्टेंट ये होती है कि आपके पास बुक्स अच्छी होनी चाहिए, तभी आप किसी भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं।
तो दूसरा इसमें सेक्शन जो दिया गया है इसमें सामान्य ज्ञान का, सामान्य ज्ञान के लिए आप प्रेफर कर सकते हैं अरिहंत पब्लिकेशन का, और दूसरा आप लूसेंट को भी प्रेफरेंस दे सकते हैं जो कि स्टैटिक जीके का पार्ट होता है। साथ में आपको करंट अफेयर्स के लिए बहुत सारी वेबसाइट है, जागरण जोश आप फॉलो कर सकते हैं, या ऑनलाइन करंट अफेयर्स वेबसाइट है उसको आप फॉलो कर सकते हैं। थर्ड नंबर पे वेबसाइट अफेयर्स क्लाउड, ये वेबसाइट आप फॉलो कर सकते हैं फॉर करंट अफेयर्स डेली। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स भी हैं, उनको आप प्रेफरेंस दे सकते हैं। आप एक घंटे या दस मिनट का, बीस मिनट का समय डेली दीजिएगा, प्रैक्टिस हो जाएगा करंट अफेयर्स का। तो ये सेक्शन आपका क्लियर हो जाएगा मूल विधि, संविधान और सामान्य ज्ञान का। अब बात आती है इसमें संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता के लिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है और इसमें आपकी जो नंबर स्कोरिंग होती है ना, वो नंबर स्कोरिंग बेस्ट होती है। यदि आपने एक मैथमेटिक का क्वेश्चन सॉल्व किया है तो आप श्योर हो जाते हैं कि नंबर कंफर्म मिलेगा ही मिलेगा। बट जीके या अदर सेक्शन में जो जनरल हिंदी में है, इनमें कभी कभी कन्फ्यूजन कन्फ्यूजन सी हो जाती है कि हमने क्वेश्चन सही सॉल्व किया है या नहीं किया है, उसमें दिक्कत हो सकती है। बट मैथमेटिक्स एक ऐसा है जो कि हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ नंबर्स आपको देता है, तो नंबर स्कोरिंग सब्जेक्ट है। इसमें जो दो बुक्स रिकमेंड की गई, एक तो इंग्लिश मीडियम में बुक है, आप इसका हिंदी वर्जन भी आप परचेस कर सकते हैं ऑनलाइन, दिया गया चंद्रा की, चंद की। एंड दूसरे नंबर पे, फर्स्ट नंबर पे यूथ कंपटीशन पब्लिकेशन आपको बता दिया, यूथ कंपटीशन टाइम्स की बहुत अच्छी किताब है ये। ये रिकमेंडेड बुक्स है, कई एक्सपर्ट ने और कई जो ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने क्वालिफाई किया 2017 का एग्जाम, उन लोगों ने भी प्रेफरेंस ये दिया है फोरम में कि ये किताब बेस्ट होगी। ऑनलाइन जितनी वेबसाइट्स हैं उन लोगों ने भी रिकमेंड किया ये किताब अच्छी है, और बहुत सारी कोचिंग ऑफलाइन के जो चल रहे हैं उनका भी रिकमेंडेशन है, यही किताब इन दोनों में बेस्ट है। तो आप इन किताबों को परचेज कर सकते हैं, या रेस्ट ऑफ इसके अलावा अगर आप और भी कोई लेना चाहते हैं, तारस अग्रवाल की भी आप ले सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा हाई लेवल हो जाता है, बैंकिंग लेवल के एसएससी लेवल के हो जाते हैं, लेकिन उसी लेवल क्वेश्चन इसमें भी आएगा तो आप उसको प्रेफरेंस दे सकते हैं। ये बुक्स आपके लिए मैथमेटिक्स के लिए बेस्ट हो जाएगी। अब फोर्थ पार्ट आ जाता है आपका मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धिलब्ध परीक्षा, तार्किक परीक्षा, जो कि रीजनिंग का पार्ट होता है, ये बहुत ही बेस्ट होता है। ये भी नंबर स्कोरिंग है। इसमें दो किताबें बहुत ही प्रेफरेंस दी गई हैं। फर्स्ट है मास्टर रीजनिंग, दूसरे नंबर की है सामान्य बुद्धि एवं तर्क तर्क सख्त परीक्षण। ये किताब आपके लिए बेस्ट होगी। थर्ड भी सेकंड या ये बुक है, ये भी आप प्रेफरेंस दे सकते हैं फॉर द रीजनिंग. तो तीनों में से एटलीस्ट आप दो या एक या दो दो किताबें तो कम से कम होनी चाहिए पर आपके सब्जेक्ट के हिसाब से, क्योंकि एक सब्जेक्ट की एक बुक इनफ नहीं होती है, प्रैक्टिस करने के लिए आपके पास होनी चाहिए। साथ में प्रैक्टिस सेट भी आप रखिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी ज़्यादा आपको आसानी होगी एग्जाम को करेक्ट करने में, क्योंकि जो एग्जाम होगा ये ऑनलाइन होगा, आप सबको पता है। इसका सिलेक्शन सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो भी आपको पता है, उसके बारे में मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कैसे आपको करना क्या है। देखिए, ये जो एग्ज़ाम है ऑनलाइन परीक्षा दो घंटे की होगी, यानी एक सौ बीस मिनट की परीक्षा होगी। अभ्यर्थियों की संख्या के अनुसार जो जैसे कैंडिडेट्स होते हैं सात लाख, छः लाख, दस लाख जो अप्लीकेंट होते हैं, उनके हिसाब से जो उनका एग्ज़ाम का डेट होगा वो चेंज हो सकता है, या एक दिन में दो तीन शिफ्ट में हो सकता है, या दो तीन डे में हो, डेट्स भी चेंज हो सकते हैं। और सारे सेक्शन जो होंगे वो अलग होंगे, सारे एग्जाम का जो पेपर होगा सबका अलग होगा, एक जैसा पेपर नहीं होगा। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है आपका इसमें कि जिस सेवा नियमावली जो दिया गया है सप्तम संशोधन के अनुसार जो ऑनलाइन परीक्षा होगी उसमें आपको प्रत्येक विषय में 35 प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। जैसे एक सब्जेक्ट क्या है, एक सब्जेक्ट सौ नंबर का है, फोर्टी क्वेश्चन है, सौ नंबर का है, तो सौ नंबर में आपको उसका जो परसेंटेज बनता है थर्टी फाइव परसेंट, वो आपको अंक लाना है। साथ में फिफ्टी थर्टी परसेंट जो होगा लाना होगा आपको प्रत्येक विषय में लाना होगा। यानी आप ये नहीं कह सकते किसी एक विषय में पास हो जाए आप, दूसरे में आप जो है कम नंबर लाएं, तीसरे में आप पूरा पूरा नब्बे नंबर ला दें, ऐसा नहीं होगा। आप नब्बे नंबर लाइए, लेकिन साथ में जो अदर भी सब्जेक्ट हैं उनमें भी आपके एक मिनिमम जो अंक होने चाहिए थर्टी फाइव परसेंट होना चाहिए। और टोटल अंक आप तभी पास हो पाएंगे यदि आपका ओवरऑल जो होगा फिफ्टी प्रतिशत अंक प्राप्त करने में विफल होने वाले अभ्यर्थी होंगे, जिनकी जिनके नंबर्स अगर पचास प्रतिशत से कम है तो उनका सिलेक्शन होना मुश्किल होगा। वो लिखा है ना, भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे यदि कोई पचास प्रतिशत अंक पाने में विफल रहे तो। तो ये जान लीजिएगा आपको इसमें सत्तर से पचहत्तर परसेंट का आप टारगेट फाइट करेंगे तब जाके आप लैंड करेंगे फिफ्टी परसेंट के आसपास। तो इस तरीके से आपका टारगेट ज़्यादा होगा तभी पॉसिबिलिटी ज़्यादा होगी। और सभी सब्जेक्ट में पास होना ज़रूरी है, दिया गया प्रत्येक विषय में थर्टी फाइव प्रतिशत अंक पाना ज़रूरी है और चारों में कुल मिला के फिफ्टी प्रतिशत आपके अंक से ज़्यादा पाना भी ज़रूरी होगा। तो ये चीज़ें आप स्पेशली ध्यान दीजिएगा। और ये सेक्शन में दिया गया है, बाकी नोटिफिकेशन आप रीड कीजिएगा, उसमें जो भी दिया गया उसको फॉलो कीजिए, उसके अगेंस्ट आपको कुछ नहीं करना है। फॉलो कीजिएगा नोटिफिकेशन, उसमें जो चीज़ें दी गई उसको फॉलो करके आप एग्जाम प्रिपरेशन कीजिए। और जो बुक्स मैंने बताया, इन सारी बुक्स को आप परचेस करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं वन बाई वन बुक्स का। और आपको एक वन लिंक मैं आपको और दूंगा, वहाँ से आपको सारी किताबें एक जगह मिल जाएंगी, आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। यदि आपको ये किताबें ऑफलाइन मिलती हैं तो आप ऑफलाइन भी परचेस कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसको आप ऑनलाइन ही परचेस कीजिए, आपके रिकमेंडेशन के लिए है ये बुक्स, आपके बेस्ट होंगे आपके एग्जाम के लिए। आप ऑनलाइन ले सकते हैं किताबों को, ऑफलाइन भी ले सकते हैं। बट इस समय कोविड नाइन्टीन की वजह से सारे बुक स्टोर मोस्टली क्लोज है, तो इस टाइम जो आपका गैप टाइम का है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसको अगर आप यूज करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन ऑर्डर कीजिए, या आपके पास ये किताबें क्या होंगी ऑन टाइम डिलीवर हो जाएंगी और प्रिपरेशन आप स्टार्ट कर सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको इसी तरह से एजुकेशनल वीडियो मिलती रहे। और साथ में नोटिफिकेशन को एक बार अगेन रीड कीजिएगा सिलेक्शन के प्रोसेस को, उसके बाद आप बुक भी जरूर परचेज कीजिएगा। Thank you for watching.